हम जनता की बात कर रहे हैं, जनता से जुड़े मुद्दों की बात कर रहे हैं, लेकिन भाषणों में कुछ और दिखाई देता है। तो मैं भाटिया साहब से पहले शुरुआत करना चाहता हूं। प्रधानमंत्री मोदी जी ने आज ही ये बात दोहराई, आज ही इस बात को कहा कि अब गुजरात में हिंदू मुसलमान का कोई नैरेटिव नहीं चलता, गुजरात में दंगा नहीं होता, शांति है, सद्भाव है और कोई ऐसी बात भी नहीं करता। और वहीं हम देख रहे हैं हिमंत बिस्वा शर्मा अपनी हर रैली के अंदर कभी लव जिहाद की बात करते हैं, यूनिफॉर्म सिविल कोड का हवाला देते हैं तो उसमें भी आफ्ताब को ले आते हैं, तो किसकी बात माने?
सौरभ जी, सर्वप्रथम तो मैं ऐसे पहले तथ्य रखूंगा जिसको कोई नकार नहीं सकता है। 27 साल 6 चुनाव भारतीय जनता पार्टी को जनता ने आशीर्वाद देके सेवा का मौका दिया, क्या दर्शाता है कि गुजरात मॉडल विकास का मॉडल है, ईमानदारी और पारदर्शिता का मॉडल है और श्री नरेंद्र मोदी जी गुजराती अस्मिता से जुड़े हुए हैं।
ये अपने खेत में 2000 मछलियां पाल के हर 6 महीने में 3 लाख तक कमा रहे हैं। आपको भी ये करना है, इनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
दूसरी बात, क्या यह सत्य नहीं है कि भाजपा की सरकार गुजरात में होने से पहले Congress के समय में वहां पे सांप्रदायिक दंगे होते थे, रोज रोज कर्फ्यू लगता था। आज गुजरात वो प्रदेश है जो सबसे ज्यादा विकसित और अग्रणी है जब विकास की और अर्थव्यवस्था और रोजगार की और शिक्षा और स्वास्थ्य की बात आती है। तीसरी बात, देखिए, एक बात हमें समझनी होगी, हम फिर से ये यकीन रखते हैं कि ऐतिहासिक जीत होगी और डबल इंजन की सरकार गुजरात में बनेगी और गुजरात की जनता हमें आशीर्वाद देगी। लेकिन हिमंत बिस्व शर्मा जी जो कहते हैं, तो ओवैसी जी कहते हैं कि देखिए असम का मुख्यमंत्री गुजरात में आके लव जिहाद की बात कर रहा है। अरे हैदराबाद के सांसद जब लखनऊ गए थे उत्तर प्रदेश चुनाव में, याद करिए सौरभ जी, वहां पे कह रहे थे हम मुसलमान मुख्यमंत्री और 5 डेप्यूटी सीएम बनाएंगे मुसलमान, जो 6-6 महीने में बदलेंगे। तो हैदराबाद का सांसद क्यों वहां गया था? ये लोकतंत्र है, भारत में हर किसी को इजाजत है कि वो प्रचार करे और अपनी बात रखे। और मैं वजह बताता हूं कि क्यों बात हो रही है UCC, यूनिफॉर्म सिविल कोड की। संविधान अगर पढ़ा होता ओवैसी जी ने, संविधान तो पढ़ते नहीं है, शपथ संविधान की ली है लेकिन पढ़ते हैं वो अपनी धार्मिक किताब को। अगर उन्होंने पढ़ा होता, अनुच्छेद 44 कहता है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लाया जाएगा। और हम सब जानते हैं कि तुष्टीकरण की राजनीति करते हुए Congress में इतना दमखम नहीं था, इनके पास रीढ़ की हड्डी नहीं थी कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लाए।
जी
तो जो हिमंत जी कह रहे हैं वो बिल्कुल सही बात कह रहे हैं, यही उद्देश्य है हमारे संविधान का।
भाटिया साहब, यूनिफॉर्म, एक सेकंड भाटिया साहब, you, uniform civil code आपके एजेंडा में है, आपके आप हाँ बोले बोले इसी पे आ रहा था मैं।
दूसरी बात, आपने जो करी श्रद्धा मर्डर केस पे जो टिप्पणी दी है लव जिहाद की, मैं उस पे भी एक बात कहूंगा। देखिए, अशोक गहलोत का बयान उससे पहले आया, हाँ मैं बोल लूं सौरभ जी, आप बताइए, मैं अपनी बात पूरी कर लूं?
जी हाँ, मेरे जी हाँ, मैंने कहा आप कंप्लीट कीजिए। लव जिहाद वाली बात बताइए, यूनिफॉर्म सिविल कोड तो आपके एजेंडे में है, ठीक है ये, लेकिन यूनिफॉर्म सिविल कोड के बहाने लव जिहाद और आफ्ताब कहां से आ गया?
ये ऐसे आ गया, मैं आपको बताऊं, हेमंत जी का वक्तव्य तो आप चला रहे हैं, आप अपने चैनल के रिसर्च टीम से कहिए अशोक गहलोत का वो वक्तव्य चलाएं जो पहले ये बोल रहे थे वो कि आफ्ताब को टारगेट किया जा रहा है क्योंकि वो एक मुसलमान है। अब आप मुझे एक बताइए बात, हमारे देश की बच्ची उसको किस तरह से हत्या कर दी जाती है, टुकड़े टुकड़े कर दिए जाते हैं, और इसमें भी धर्म ढूंढ लेती है Congress पार्टी। एक प्रदेश के मुख्यमंत्री कहते हैं कि आरोपी जो है उसको टारगेट किया जा रहा है, ये कितना उचित है?
नहीं भाटिया साहब, ये इसका जवाब नहीं हो सकता ना कि हेमंत बिस्व शर्मा फिर आफ्ताब का धर्म बता रहे हैं।
तो बिल्कुल सही बात बोली हेमंत जी ने। हेमंत जी ने एक बात बोली कि अगर कोई भी व्यक्ति धर्म की आड़ में किसी महिला को फंसाने की कोशिश करता है तो हमें सतर्क रहना चाहिए।
इसका जवाब सुप्रिया जी दे देंगी। नहीं नहीं, ये सुप्रिया जी दे देंगे अशोक गहलोत जी की बात का जवाब। मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूं भाटिया साहब, मेरी आवाज अगर आप सुन रहे हैं तो, मेरी आवाज सुन रहे हैं तो मेरा सवाल आपसे ये है, क्या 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 जो बातें हेमंत बिस्व शर्मा कह रहे हैं वो अशोक गहलोत की बात का जवाब है?
हाँ, सुन रहा हूं।
अगर वो धर्म ढूंढ रहे हैं आफ्ताब का, तो आप भी तो श्रद्धा का हिंदू धर्म बता रहे हैं। और मैं तो हैरान रह गया, हेमंत बिस्व शर्मा ने एक ऐसी बात कह दी प्रचार में जो अभी तक दिल्ली पुलिस ने नहीं कही, महाराष्ट्र की पुलिस ने नहीं कही, कि आफ्ताब ने उन्हें यह बताया है कि वो हिंदू लड़कियों को इसलिए डेट करता था क्योंकि हिंदू लड़कियां भावुक होती हैं।
नहीं सौरभ जी, मैंने बताया लव जिहाद का जो ये शब्द है ये केरला हाईकोर्ट से आया है और तमाम ऐसे मामले सामने भी आए हैं जहां प्रलोभन देके अपनी जो अस्तित्व है उसको बदल कर छुपा कर और ऐसे दिखाना कि हम हिंदू हैं और जो लड़कियां होती हैं उनको फंसाया जाता है, ये सत्य है।
ठीक है,
लेकिन आप पूछिएगा, जब एक आरोपी का धर्म ढूंढ के कहा जाता है कि इसको टारगेट किया जा रहा है, ये कितना उचित है?
ठीक है
इस पे सवाल का जब उत्तर मिले तो फिर मेरे पास आइएगा, मैं कुछ और बिंदुओं पे भी सवाल पूछूंगा।
सर, आपसे जो सवाल होंगे आपसे पूछे जाएंगे, जो इनसे पूछने के इनसे पूछे जाएंगे। सुप्रिया जी हमारे साथ हैं। आपने देखा हमने हेमंत बिस्व शर्मा की बात की तो सीधी बात होने लगी अशोक गहलोत साहब की, और ये बात ये बात गलत नहीं है कि उन्होंने सुप्रिया जी ये बयान दिया था कि आफ्ताब का धर्म ढूंढ करके विक्टिमाइज किया जा रहा है। मैं गलत सही पर नहीं जा रहा हूं, लेकिन इस पूरे धर्म वाले डिस्कोर्स को हवा दोनों तरफ से मिल रही है।
नहीं, कतई नहीं, मैं आपकी बात से सरासर असहमत हूं और पूर्णतः असहमत हूं। आप अशोक गहलोत जी का बयान उठाइए और उन्होंने क्या कहा था वो रिप्ले करिए, आप उनकी बात को तोड़कर प्रस्तुत मत करिए। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि एक औरत होने के नाते मुझे दुख होता है कि एक देश की एक लड़की के टुकड़े टुकड़े कर कर उसके साथ जो दरिंदगी आफ्ताब नाम के आदमी ने करी, उसको तो ऐसी सजा मिले कि ऐसा करने से पहले सोचने वाले की रूह कांप जाए कि वो हिंदू हो या मुसलमान हो, सिख हो या ईसाई हो, मुझे इससे कोई मतलब नहीं है। एक लड़की की ओर गंदी नजर उठाकर देखने से पहले एक आदमी की रूह कांप जाए, ऐसी सजा उसको मिलनी चाहिए। लेकिन मैं आपसे उसी वक्तव्य में एक लड़की होने के नाते और पूछती हूं, आयुषी यादव की हत्या उसके पिता नितेश और मां बृजबाला ने कर दी। क्यों? क्योंकि वो अपनी मर्जी से शादी करना चाहती थी, अपनी मर्जी से जिंदगी जीना चाहती थी। पंकज मौर्य के एक आद, एक नाम के एक आदमी ने अभी पिछले हफ्ते दोस्तों के साथ मिलकर पत्नी की हत्या करी और शरीर से चिन्हित ना हो तो उसका सर धड़ से अलग कर दिया, हाथ पैर काट के अलग अलग फेंक दिए। ये कौन से दरिंदे हैं? इनका कोई धर्म नहीं है, इनका कोई ईमान नहीं है, ये मानवता के नाम पर कलंक है। ये औरतों को समझते हैं कि ये ऐसा कर सकते हैं, ये सिर्फ और सिर्फ दरिंदे जाहिल जानवर हैं और इनके साथ वैसा ही सलूक होना चाहिए, कोई फर्क नहीं पड़ता ये किस धर्म से है।
ये अपने खेत में 2000 मछलियां पाल के हर 6 महीने में 3 लाख तक कमा रहे हैं। आपको भी ये करना है, इनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
निर्भया जैसा रेप केस शायद ही कभी इस देश की आत्मा को झकझोरता हो। कौन थे वो सारे अक्यूज्ड जो कि दोषी पाए गए? कौन थे वो सारे अक्यूज, मैं जानना चाहती हूं। वो किसी धर्म के थे? नहीं, वो दरिंदे थे, वो हैवान थे जिन्होंने ऐसा किया। इसको धर्म के चश्मे से देखना, और खास तौर से जब एक चुना हुआ मुख्यमंत्री चुनाव प्रचार के दौरान इसको एक मुद्दा बनाता है, शर्म आनी चाहिए। आप चुनकर संविधान की शपथ लिए हैं और आप एक, एक प्रांत के मुख्यमंत्री हैं और आप गुजरात आकर इतनी ओछी बातें कर रहे हैं।
मैं उत्तर दे दूं सौरभ,
यही बातें वो एमसीडी के चुनाव में भी कर रहे हैं। कोई मुद्दे नहीं है क्या गुजरात में?
ठीक है
आपने 27 साल सरकार चलाई है, उसी के रिपोर्ट कार्ड पर वोट मांग लीजिए। एमसीडी पर आपकी आकांक्षा है, आपको बेनकाब करके वोट मांगिए।
चलिए मैं उत्तर देना चाहता हूं सौरभ जी।
आपको आफ्ताब के नाम पर वोट मांगना पड़ रहा है।
गौरव जी एक मिनट, ठीक है,
आपके सीके राहुल जी को वोट मांगने के लिए आपने उनको टिकट भी दे दिया, जो संस्कारी बता रहे थे 11-11 बलात्कारियों की रिहाई को, उनको आपने टिकट दिया है।
ठीक है सुप्रिया जी,
कैसी बातें ये लोग करते हैं। और उस
ठीक है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।